Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको फ़िश का एक न्यू रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसका नाम है दही फिश का करी। ये रेसिपी बहुत ही सिंपल है और बहुत ही कम चीज़ में मैं ये रेसिपी बनाई हूँ। ये fish curry को बनाने के लिए आपको लगभग 20 से 25 मिनट लगेगा। तो चलिए फिर देरी ना करके शुरू करते हैं आज का दही फिश का रेसिपी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं पहले से ही फ़िश को अच्छे से फ्राई करके रखी हूँ। ये फ़िश को मैं अच्छे से पहले क्लीन किया था, उसके बाद थोड़ा सा सॉल्ट और हल्दी लगाकर पाँच मिनट के लिए ढक कर रखा था और उसके बाद कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाला, जो कि सरसों का तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया था तब एक एक करके मैंने फ़िश को अच्छे से फ्राई कर लिया था। तो अभी हम बनाएंगे, पहले दही को रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बाहर से दही मंगवाया था, जो कि टू टेबलस्पून, टू या थ्री टेबलस्पून मैं दही इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो घर का दही भी यूज़ कर सकते हैं। पहले हमको ये दही को एक फोक के मदद से या कोई भी चम्मच आप ले सकते हैं, अच्छे से फेंटना है। अच्छे से फेंटने से जब आप ये दही को कढ़ाई में डालेंगे तब ये दही फटेगा नहीं। तो अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, इसको थोड़ा सा पतला करेंगे और पतला करके इसको अच्छे से मिला देंगे। आपको डर लग रहा है कि ये दही फट जाएगा, तब आप थोड़ा सा आटा नहीं तो मैदा या बेसन ऐड कर सकते हैं, वो भी वन टेबलस्पून। और उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर और अच्छे से इसको मिलाकर साइड में हम इसको रख देते हैं। तो ये कढ़ाई में मैं अभी ऐड कर रही हूँ टू से थ्री टेबलस्पून सरसों का तेल। तेल ऑलरेडी गर्म हो चुका है। अभी मैं three dry red chilli add कर रही हूँ और उसके बाद चार पाँच आपका ब्लैक पेपर ऐड कर रही हूँ। उसके बाद दो ग्रीन चिलीज़, हाफ टी स्पून मेथी, हाफ टी स्पून काला जीरा। आपके पास काला जीरा नहीं है तो आप नॉर्मल जीरा भी ऐड कर सकते हैं। अभी ये सारे चीज़ को वन सेकंड के लिए ऐसे ही भून लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये थोड़ा सा भून गया है और कलर भी थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कलर के लिए one tablespoon Kashmiri red chilli powder. उसके बाद वन मीडियम साइज़ कटा हुआ प्याज। प्याज को एकदम छोटा छोटा पीस करके आप कट कर लीजिए और अच्छे से इसको मिला दीजिए सारे मसाले के साथ। तो यहाँ पे हमारा ये मसाला थोड़ा सा फ्राई हो चुका है। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार सॉल्ट। सॉल्ट ऐड करने के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून आपका हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद ये सारे चीज़ को हमको लगभग दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। सिर्फ गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भूनना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कलर ऑलरेडी चेंज हो चुका है और हमारा ये मसाले भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक छोटा साइज़ का टमाटो प्यूरी।
टमाटो प्यूरी डालने के बाद फिर अच्छे से इसको वन मिनट के लिए पका लीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये अच्छे से पक गया है और बॉईल होना शुरू हो चुका है, मतलब ये हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार थोड़ा सा शुगर, जिसमें है हाफ टी स्पून आपका शुगर और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। डालने के बाद आपको ये सारे चीज़ को और एक दो मिनट के लिए सिर्फ भूनना है। तो ये देखिए कलर भी अच्छे से चेंज हो चुका है और हमारा मसाला भी रेडी हो चुका है। अभी हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने दही को तैयार करके रखा था, वही दही को हमने इसमें डाल दिया और गैस का फ्लेम आपको सिम पर रखना है और एक दो मिनट के लिए अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए ऐसे ही। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बॉईल किया हुआ वाटर। मैं साइड में थोड़ा सा पानी को बॉईल करके रखा था, आप आपके हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। ये करी मैं थोड़ा सा पतला बनाऊंगी, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड कर रही हूँ। अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ फ्राई किया हुआ फ़िश को। जब आपका ये करी अच्छे से बॉईल होगा तब आप फ़िश को ऐड कीजिए और अच्छे से ये सारे चीज़ को मिला दीजिए। तो अच्छे से इसको मिलाने के बाद आपको ये फ़िश को सिम पे बिठाना है और थोड़ा सा बॉईल होने के लिए छोड़ना है। तो यहाँ पे हमारा ये fish curry अच्छे से बॉईल हो चुका है और आप देख सकते हैं कि ये कितना डिलीशियस और कितना यम्मी लग रहा है। ये fish curry के साथ आप प्लेन राइस खा सकते हैं, इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही यम्मी है और आप लोग एक बार ये fish curry को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही यम्मी वाला रेसिपी है। तो चलिए फिर देरी ना करके इसको मैं सर्व करती हूँ। आप ये फ़िश को गरम-गरम ही गरम राइस के साथ खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही चटपटा और बहुत ही यम्मी है। अब तक आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को एक सब्सक्राइब कर दीजिए और राइट साइड पे जो बेल बटन है उसको क्लिक कीजिए। बेल बटन क्लिक करने के बाद ऊपर में थ्री ऑप्शन आएगा जिसमें है ऑल। ऑल में आप क्लिक कीजिए, तब आपको मेरा नोटिफिकेशन मिल जाएगा जब मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं और एक न्यू रेसिपी के साथ। Thank you so much.